Hundred out of hundred in physics. अरे सर टेंथ स्टैंडर्ड में तो मैंने बहुत अच्छा स्कोर किया था, घर वाले बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे, उनको लगा कि अब मैं बहुत बड़ा काम करके दिखाऊंगा। पर इलेवेंथ में ऐसा हुआ ना सर, घर वालों का सपना भी टूटता हुआ नजर आ रहा है और मेरा भी कॉन्फिडेंस लो होता हुआ आ रहा है कि इलेवेंथ में तो मेरा पूरी तरह से बर्बाद हो गया। सो गाइस, ऐसी किसकी भावना है और कैसा ऐसा किसके मन में चल रहा है, प्लीज कमेंट में लिख के मुझे जरूर बताना। और अगर आप ये सोच रहे हो कि इलेवेंथ आपका बर्बाद हो गया है, आप ट्वेल्थ बिल्कुल कुछ नहीं कर सकते, तो भाई बिल्कुल हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट गलत हो, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको पढ़ाने वाला, बताने वाला और समझाने वाला अगर कोई ऐसा मिल जाए कि जो ट्वेल्थ में आपका इलेवेंथ से भी कनेक्ट होने वाली चीज़ अगर आपको बताए, तो भाई आप आराम से फोड़ दोगे। और ये नंबर भी कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। सबसे बड़ी बात, इसके अंदर जो थर्टी मार्क्स है, जो हमारा प्रैक्टिकल के थर्टी मार्क्स है, वो बहुत अच्छे से स्कोर कर सकते हैं। और वो कैसे स्कोर कर सकते हैं, उसका सिंपल सा फंडा यही है कि जितने भी आपके स्कूल कॉलेज के अंदर जितने भी एग्जाम्स हो रहे हैं, unit test, final exam, second unit test, then unit test के साथ प्रीलिम्स, ये सभी एग्जाम के अंदर अगर आप एक अच्छा स्कोर कर सकते हो। अब अच्छा स्कोर मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप वहां जाके आउट ऑफ स्कोर करो। अगर आउट ऑफ स्कोर कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आप तैयारी हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड की कर रहे हो। फिर भी अगर आप वहां एक अच्छा खासा स्कोर करते हो तो भी कोई भी कॉलेज, कोई भी कॉलेज अगर आप एक अच्छा खासा स्कोर कर रहे हो तो कोई भी कॉलेज आपके इंटर प्रैक्टिकल मार्क्स को कम नहीं करता, वो आपके हिसाब से भी ज़्यादा मार्क्स देता है। तो ऑलरेडी आप अच्छा स्कोर कर रहे हो, तो अच्छा स्कोर कर रहे हो तो वो थर्टी आउट ऑफ थर्टी मार्क्स आपको प्रैक्टिकल एग्जाम में हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलेगा ही। मेन मुद्दा होता है वो सेवेंटी मार्क्स का, जो सेवेंटी मार्क्स अपने को निकालना रहता है। कमेंट करके सबसे पहले मुझे ये बता दो कि आपके लिए सबसे डिफिकल्ट कौन सा, physics, केमिस्ट्री, मैथ या बायो? सबसे ज्यादा बैंड आपकी कौन बजा रहा है सर, physics बजा रहा है कि केमिस्ट्री बजा रहा है? खुलेआम खुलेआम कमेंट बॉक्स में लिखो, उसके लिए हिम्मत चाहिए। मैंने हमेशा बोला है कि आप तभी चेंज हो सकते हो जब आपको अपनी गलतियों का एहसास हो कि मैंने ये गलतियां की थी और ये टाइम पर मैंने ये टाइम लॉस किया था जिसके कारण मुझे ये सब प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। तो वो गलतियां लिखने की हिम्मत और बताने की हिम्मत सब में नहीं होती है। अगर आप में है, मुझे पता है कि अपने इधर जितने स्टूडेंट हैं उनको जो एहसास होता है वो जताना और बताना जानते हैं। तो भाई इस कमेंट आपके लिए है, फटाफट फटाफट अपनी चीज़ें बता सकते हो जिससे मैं आपको जान पाऊँ कि अपने पास कैसे बच्चे हैं। तो भाई देखो, physics टोटल तीन चीज़ों पे डिपेंड होता है, कॉन्सेप्ट, derivation एंड न्यूमेरिकल्स। अगर ये चीज़ें हो गया तो भाई आपका बल्ले बल्ले। देखो बहुत सारे बच्चे ना दो वन मार्क्स के टू मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं और थ्योरी क्वेश्चंस होते हैं, उसको ज़्यादा करते हैं, उसको रटते रहते हैं रटते रहते हैं और ये derivation में फोकस ही नहीं करते। मतलब physics का जो पेपर होता है ना, उसमें सबसे बड़ा रोल derivation का होता है। अगर derivation आपका बहुत अच्छे से हो गया तो भाई आपकी बल्ले बल्ले। मैं बताना चाहूँगा यार कि derivation इतना भी ज़्यादा डेंजर नहीं होता, बस आपको समझाने वाला कोई अच्छा चाहिए। सबसे प्यारा derivation ही होता है।
सबसे ज्यादा प्यारा derivation, वो बात अलग है। देखो बुक में जिस तरह से derivation लिखा हुआ है उस तरह से आपको एग्जाम में नहीं लिखना है। बहुत सारे लोग वो सेम टू सेम छाप देते हैं और बच्चों को, बच्चे फिर वापस डर जाते हैं कि यार ऐसा है, ऐसा लिखना है, ऐसा है, वो है। और बेचारे जैसे अभी मैं अगर बताऊं angle of banking, V max first chapter का ही अगर बुक उठा के देखोगे तो आधे से ज्यादा बच्चे सो जाएंगे। बट हमारा जो बोर्ड होता है, बोर्ड को उस तरह से चीजें नहीं चाहिए। बुक जो होता है वह एक्सप्लेनेशन बुक में दिया रहता है, आपको एक्सप्लेन करके देने की जरूरत नहीं है। आपको एक रूल वाइज पैटर्न को फॉलो करना है। डायग्राम, डायग्राम से रिलेटेड तीन लाइन, देन इसका derivation के स्टेप्स, बस उससे ज्यादा कुछ लिखना नहीं। और फाइनल स्टेटमेंट, बस इतना ही लिखना है, इससे ज्यादा करने की जरूरत नहीं। इससे ज्यादा भी करोगे तो कोई एक्स्ट्रा मार्क्स आपको नहीं मिलने वाला और उससे आप और ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। बुक मैंने बार बार बोला कि जो टेक्स्ट बुक होता है उसके अंदर एक्सप्लेनेशन दिया रहता है और जो पेपर चेकर है, जो आपका पेपर चेक करता है, उसको आपको एक्सप्लेन करके देने की जरूरत नहीं, उसको सब आता है। आपको बस प्रॉपर एक रेशो में जितना मार्क्स है उस वाइज चीजें प्रेजेंट करके देना है। और एक सही तरीका नहीं पता होने की वजह से सब बच्चे derivation से बहुत दूर भागते हैं। पर मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, एक बार प्यार से Pradeep sir का वीडियो जाके देखो, देखो derivation से प्यार हो जाएगा भाई, पक्का बोल रहा हूं। तो कॉन्सेप्ट, derivation, न्यूमेरिकल। सबसे पहली बात तो मैं derivation की मैं कर चुका हूं कि derivation से दूर बिल्कुल मत भागो। Derivation के मेन पॉइंट को समझो कि इसके अंदर मेन पॉइंट्स क्या है और डायग्राम्स से रिलेटेड दो लाइन, बस इतना काम खत्म। अब एक एक चीज है, सबसे पहले कॉन्सेप्ट की मैं बात करूं, कॉन्सेप्ट से रिलेटेड जो क्वेश्चन आता है जनरली वन मार्क्स, टू मार्क्स और कभी कभार थ्री मार्क्स का पूछा जाता है। अगर इसमें अपने को पूरे मार्क्स चाहिए, अगर इसमें पूरे मार्क्स चाहिए तो भाई सिंपल सी बात है, सबसे पहले देखो अभी स्टार्टिंग चल रहा है, मैं कभी ये ना बोलूंगा कि आप क्या करो कि डायरेक्ट जो उसमें मेन मेन क्वेश्चन वो पढ़ो, ऐसा मैं कभी नहीं बोलूंगा, क्योंकि अभी आपका स्टार्टिंग है। जैसे ही मन नजदीक आएगा तो मेरा जो वीडियो में अलग चीजें मैं बताऊंगा, बट अभी अलग चीज बताऊंगा, क्योंकि गाइस अभी स्टार्टिंग है तो आपको, आपको तैयारी फुल करना चाहिए। तो मान लो आपने, आपने कोई टॉपिक उठा लिया, कोई टॉपिक आपने कर लिया, अब वो टॉपिक करने के बाद उस टॉपिक में से ये आप चेक करो, ये देखो कि इससे रिलेटेड कैसे टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बहुत बार हो सकता है आपने ये देखा होगा कि आपने लर्न कर लिया, आपने याद कर लिया और एग्जाम में जाने के बाद आपने जब क्वेश्चन देखा तो आपको लगा ये बाहर से आया, और जैसे ही आप बाहर निकले तो बोले अरे यही आंसर लिखना तो ये तो मेरे को आता था। तो यहाँ मेन मुद्दा ये है कि आपको यही नहीं पता है कि यही सेम आंसर का क्वेश्चन कितने टाइप का आ सकता है। इसलिए मैंने बच्चों को बार बार बोला है कि जब भी आप पढ़ रहे हो, पढ़ने के बाद जो भी आप derivation लर्न कर रहे हो, जो भी derivation लर्न मत करो, derivation की प्रैक्टिस करो। तो derivation जो भी कर रहे हो, जो भी कॉन्सेप्ट चीजें देख रहे हो, फिर इसके बाद ये भी देख लो कि पिछले कई सालों में ये टॉपिक से रिलेटेड किस कितनी तरह के क्वेश्चंस पूछे गए, जिससे आपकी दोनों चीजें कंप्लीट होती जाएगी, बल्ले बल्ले हो जाएगा आपका। तो आपका यहाँ ये टॉपिक भी कंप्लीट हो रहा है और कितने टाइप के क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछा जा रहा है वो भी होता जा रहा है। ये बिल्कुल सही तरीका। और सेम derivation की अगर मैं बात करूं तो derivation अगर देखा जाए तो टू मार्क्स का, थ्री मार्क्स का, एंड ज़्यादा कभी कभार फोर मार्क्स का भी पूछा जाता है। ओके, अब टू एंड थ्री मार्क्स का प्रोपोर्शन थोड़ा ज़्यादा रहता है। टू एंड थ्री मार्क्स के लिए आप देखो, अगर आप ऐसे बच्चे हो, अगर आप स्टार्टिंग में पूरा करना चाहते हो तो मैं बोल रहा हूँ भाई पूरा ही करते जाओ, पूरा ही करते जाओ। फिर इसके बाद उसको एनालाइज करो कि इसके अंदर से जो मैंने किया हुआ है उसको किस तरह से पूछा जाता है वो देख लो। बट अगर आप ऐसे हो कि नहीं सर थोड़ा ना अपना physics के अंदर हार्ट कमज़ोर है सर, तो क्योंकि मैं मैं बहुत सारे बच्चे हो सकता है सब बायो लिए हों, बहुत सारे बच्चों को केमिस्ट्री, क्योंकि हमें यहाँ कंपलसरी सब सब्जेक्ट, पीसीबी वाले तो पीसीबी कंपलसरी कर रहा है, पीसीएम वाले बच्चे हैं तो पीसीएम कंपलसरी करना है, तो कुछ बच्चों का कुछ सब्जेक्ट स्ट्रांग नहीं होता, तो पर आपको मार्क्स तो स्कोर अच्छा खासा करना है, तो भाई सबसे अच्छा क्या करो, डेरिवेशन के लिए पीवाईक्यू विद सॉल्यूशन, ऐसा कोई बुक उठाओ जिसमें ओनली पीवाईक्यू ना दिया रहा है, उसके साथ उसका सॉल्यूशन भी दिया रहा है, जिससे क्या होगा कि देखो सॉल्यूशन हो सकता है आपके पास नोट्स होगा उसके अंदर भी दिया रहेगा, बट कभी कभार बोर्ड के कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनका सॉल्यूशन हमें सही तरीके से नहीं मिल पाता। तो अगर आपके पास कोई ऐसा बुक है जिसके अंदर पीवाईक्यू भी दिया हुआ, सॉल्यूशन भी दिया रहा है, तो आपके लिए ज़्यादा आसान हो जाएगा वो चीज़ें वहां देख के तुरंत समझना। और डेरिवेशन हार्डली देखा जाए तो हर चैप्टर के अंदर इतने डेरिवेशन नहीं होते जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हार्डली चार पांच डेरिवेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं जो एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं, जिसको आप बहुत एक तरीके से करना चाहो। मैंने बताया कि उसके अंदर के हिंट पॉइंट को समझो, उसके डायग्राम को समझो और उसके तीन स्टेप को समझो, चीजें खत्म। और डेरिवेशन बहुत ज़्यादा जरूरी है करना डेरिवेशन में, क्योंकि डेरिवेशन हमारा टारगेट होना चाहिए डेरिवेशन फुल मार्क्स, और डेरिवेशन में फुल मार्क्स बहुत आराम तरीके से आते हैं, क्योंकि वही डेरिवेशन कई सालों से पूछा जा रहा है। मैं आपको बताना चाहूँगा, कोई आपको बोलेगा कि भाई दस साल का ले लो, आठ साल का ले लो, नौ साल का ले लो पीवाईक्यू, मैं बोलूँगा कभी नहीं भाई, ये बिल्कुल गलती मत करना। सिलेबस जब से हमारा चेंज हुआ है उस सालों से पीवाईक्यू अगर उठाओगे तो भी आपका काम हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट डन हो जाएगा। क्योंकि देखो भाई सिलेबस जिस साल से चेंज हुआ है उस साल से भी अगर मैं बात करूं टोटल तीन एग्जाम एक साल में ऑलरेडी आते हैं। एक हमारा रेगुलर एग्जाम, फिर इसके बाद इंप्रूवमेंट वाला एग्जाम जो अभी री एग्जाम जो होता है, री एग्जाम के बाद फिर फाइनल अक्टूबर वाला एग्जाम, तो तीन एग्जाम ऑलरेडी हो गया। अब 21, 22, 23, 24 ये चार साल भी आपने कवर कर लिया तो भी आपकी बल्ले बल्ले आप समझ जा समझ सकते हो कि कौन सा क्वेश्चन बार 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 रिपीट हो रहा है। अब इसके लिए पीवाईक्यू के लिए एक, एक चीज बता देना चाहता हूं, अभी अनाउंस जो वीडियो यहां तक देख रहे होंगे उनको पता चल जाएगा कि हमारा जल्दी बुक लॉन्च होने वाला है। मैं आप सभी को बोलना चाहूँगा कि बुक बहुत कम, क्योंकि अभी हमारा बुक जो हमने कंटेंट दिया हुआ है वो राइटिंग के लिए, टाइपिंग के लिए गया हुआ, टाइपिंग के बाद फिर हमारे पास आएगा, आने के बाद फिर से हम उसको हम उसको क्या करने वाले हैं कि हम मतलब उसको पब्लिश करने के लिए देने वाले हैं।
बट ये सभी चीज़ों को कम से कम दो ढाई महीना लगेगा। पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी पीवाईक्यू विद सॉल्यूशन की जरूरत ही नहीं है आपको, ऐसे बुक की जरूरत ही नहीं है। अभी इस समय आपका स्टेप्स होना चाहिए पूरी तरह से तैयारी करना, पूरी तरह से तैयारी करना। और उस समय भी जब बुक तैयार होके आएगा तो हमारे पास ज़्यादा मतलब बुक नहीं तैयार रहेगा, बहुत कम ही बुक रहेंगे। तो जिन बच्चों बच्चे यहाँ तक सुन रहे होंगे, जब भी, भी बुक लॉन्च होगा फटाफट फटाफट परचेस करना, क्योंकि वो बहुत पावरफुल बुक रहेगा, क्योंकि उसके अंदर पीवाईक्यू के साथ उसका सॉल्यूशन भी रहेगा। समझ में, हर क्वेश्चन को 1 मार्क्स, 2 मार्क्स, 3 मार्क्स, 4, जितने पीवाईक्यू है सब सॉल्यूशन। तो जिन बच्चों को जरूरत होगा भाई, जरूरत छोड़ना मत, इसलिए मैंने बीच में अनाउंस करके रखा, नहीं तो बाद में क्या होता है पता है कि सर मुझे चाहिए था, सर मुझे ख़त्म हो गया, ये हो गया। क्योंकि देखो मेरे हाथ में तो है नहीं कि मैं इसको करके मैं तुरंत दे दूँ, फिर इसको प्रिंट करवाने के लिए भेजना पड़ता है, ये करना पड़ता है। तो बहुत कम हम लोग बुक करवा रहे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं करवा रहे हैं। जिन बच्चों को ज़रूरत है बस उनके लिए, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी डाटा आया हुआ है कि इतने बच्चों को ज़रूरत है। एक बार हमने, हमने एक बार फॉर्म फिल करवाया था उसके अंदर, तो उन बच्चों का तो उतना ही हम बुक बना रहे हैं, बट अगर आपको ज़रूरत है तो आप देख सकते हो। इसके बाद गाइस कि ऑलरेडी हमारे यूट्यूब पे पूरे कंटेंट हमने डाल के रखे हैं, पूरे कंटेंट राहुल सर का, मेरा, अभी तक इस साल तक हम लोग ऐसा करते हैं। अभी छः महीने पहले तक, छः महीने पहले तक हमने क्या किया था, इसके पहले भी हमने सिलेबस कंप्लीट किया हुआ है, बट अब बच्चों को था कि सर डिजिटल बोर्ड पे एक बार और कर दो, तो छः महीने पहले ही हमने पूरे सिलेबस को फिर से एक बार कंप्लीट किया, जिसमें आप पूरी तरह से उसके अंदर देख सकते हो। हाँ, इस बार मेरा टारगेट है कि यूट्यूब पे मैं एक्सरसाइज के क्वेश्चंस लाऊं, जिससे बच्चों को एक्सरसाइज के क्वेश्चंस भी पूरा हो पाए और बहुत अच्छे समझ पाए। अभी तक हम लोग क्या करते थे, जो physics 1 है और राहुल सर का जो एम वन है वो गिरी ट्यूटोरियल पे आता था, गिरी ट्यूटोरियल जो अपना मेन चैनल है, और जो राहुल सर का एम टू है, संदीप सर का पूरा का पूरा केमिस्ट्री एंड अमोल सर का physics 2, ये हमारा दूसरा चैनल है Pradeep Giri 11th 12th academy, जिसपे अब सब चीज़ें इसी चैनल पे आएगी, आपको पता है। और इसी के साथ ही प्रदीप गिरी अपडेट भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा प्रदीप गिरी अपडेट पे, प्रदीप गिरी अपडेट पे आगे आने वाले दिनों में जब हमारा पंच का बादशाह 4 लॉन्च होगा तो वो उसी चैनल पे लॉन्च होगा। ओके, तो ये आप देख के फटाफट अगर यूट्यूब से आप पढ़ना चाहते हो, पूरा सिलेबस कंप्लीट करना चाहते हो, तो आपके प्रदीप सर ने वहाँ पढ़ाया हुआ है, पूरी चीज़ें कंप्लीट कर सकते हो। इसके साथ ही गाइस हमारा रैंकर बैच भी चल रहा है। देखो रैंकर बैच का ही ये अभी का ही फोटो है, ये देखो राहुल सर का फोटो है, ये मेरा एकदम कलरफुल नोट्स बना के हम लोग पढ़ा रहे हैं। ये आपके संदीप सर का फोटो है, एकदम मजेदार तरीके से, एकदम बच्चे मस्त मज-, मजे से पढ़ रहे हैं, मस्ती से पढ़ रहे हैं। उनको लग रहा है सर एकदम, मेरे को तो एक बच्चा बोल रहा था सर आप दे, अब उनका नाम मेरे को याद नहीं आ रहा है कि उन्होंने क्या बोला था मुझे, I think चिराग ने बोला था, देखो नाम भी थोड़ा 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 भी अभी एक, अब मेरा भी एक लेक्चर हुआ है उनमें, तो वो बोल रहे सर आप तो डे टू डे लाइफ के साथ कनेक्ट करते हो एग्जाम्पल को, मतलब physics में तभी तो मजा आता है यार, physics जब हम कनेक्ट कर पाए ना तो ही physics का मजा है, नहीं तो भाई सब गंगा ऐसी बहती है। तो अगर आप यूट्यूब से पढ़ना चाहो तो यूट्यूब पे पढ़ सकते हो, बट पढ़ना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और अगर हमसे डायरेक्ट पढ़ना चाहते हो तो हमारे ऐप पे ज्वाइन हो गए, मैं बोलूँगा ज़्यादा डिले मत करो, लेट मत करो, अभी रैंकर बैच से ज्वाइन हो जाओ और अच्छे बेस्ट जो ऑलरेडी ऑफलाइन के टीचर है उन टीचर से डायरेक्ट बाय डायरेक्ट आप पढ़ सकते हो, वो भी बेस्ट क्वालिटी वाइज, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा मजा आएगा। इसके बाद गाइस हम बात करते हैं न्यूमेरिकल्स। न्यूमेरिकल्स में गाइस देखो, अगर बहुत ज़्यादातर बच्चों का हाथ बहुत ज़्यादा तंग रहता है तो न्यूमेरिकल्स जनरली बोर्ड में 12 टू 15 मार्क्स का पूछा जाता है। ज़्यादा इसका प्रोपोर्शन तो नहीं होता, पर मैं बोलूँगा अपना टारगेट 100 आउट ऑफ 100 का है, 100 आउट ऑफ 100 का है, तो हमें 12 टू 15 मार्क्स को भी हाथ से जाने नहीं देना। और अभी इसकी तैयारी आगे जाके 2-3 महीने के बाद मैं इसको कुछ और तरीका बताऊंगा, बट अभी के लिए 12 टू 15 मार्क्स हमें बिल्कुल हाथ से नहीं जाने देना है। इसके लिए अगेन 21 से लेकर 24 तक के जितने पीवाईक्यू के जितने न्यूमेरिकल्स है, सबसे पहले तो फोकस उसी पे करो। उसके एक लिस्ट का फॉर्मूला बनाओ कि इतने दिनों में अंदर कौन कौन सा न्यूमेरिकल बार बार रिपीट हुआ है, कौन कौन सा फॉर्मूला बार बार रिपीट हुआ है, उसकी चीजें करो, देखो आपकी बल्ले बल्ले। बट अगर आप और अच्छी तरीके से करना चाहते हो तो नवनीत का एक 21 आता है, आप उसको यूज कर सकते हैं। बट बाकी बोलो अभी बुक लेके कुछ मत करो, क्योंकि हमारा एक पावरफुल बुक आने वाला है जिसके अंदर सब कुछ आपको मिलेगा, न्यूमेरिकल्स भी रहेगा, जिसके अंदर आपको 1 मार्क्स, 2 मार्क्स, 3 मार्क्स सब कुछ रहने वाला है। तो अभी तो मैंने बोला पीवाईक्यू की अभी जरूरत ही नहीं है, अभी सब कुछ डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करो। एक दो महीने तक तो आपको कोई दो ढाई महीने तक तो आपको अभी किसी चीज़ की जरूरत नहीं है। अभी जरूरत है ओनली नोट्स की, नोट्स की, वो भी डिटेल नोट्स की जरूरत है। तो ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पे मैंने पढ़ाया है, तो आप उसको देख देख के लिख सकते हो, या तो आप डायरेक्ट मुझसे जुड़ोगे तो सब चीज़ें वहाँ ऑलरेडी मिल जाती है। तो 21 टू 24 करोगे, या तो मैंने बोला कि टेक्स्ट बुक के अंदर, टेक्स्ट बुक के अंदर देखो जो बॉक्सेस बने रहते हैं, आप अगर जाके वहाँ देखोगे तो उसके अंदर आ, मतलब जो टॉपिक दिया रहता है, टॉपिक से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स दिया रहता है, वो न्यूमेरिकल्स भी आप क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो, वो न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व कर सकते हो। और मैं बोलूँ कि पहले सबसे पहले सॉल्व न्यूमेरिकल करो, मैं बार बार समझा रहा हूँ, सॉल्व न्यूमेरिकल करो, सॉल्व न्यूमेरिकल के बाद देन जो पिछले कई सालों में पूछा गया वो कर सकते हो, वो करो, ये दोनों हो गया, देन एक्सरसाइज के न्यूमेरिकल करो, तब देखो न्यूमेरिकल्स के मार्क्स आपके बिल्कुल नहीं जाएंगे। और अगर कोई और भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझसे पूछो, सभी चीज़ें हम आप तक लाना चाहेंगे। और अगर आप रैंकर बैच से जुड़ना चाहते हो तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है और नंबर भी दिया हुआ है, कॉल करो और फटाफट फटाफट ज्वाइन हो जाओ, और पढ़ने में तो नेक्स्ट लेवल का मजा आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।